तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेके आए हैं पूड़े की रेसिपी जो कि बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा और बड़े हों चाहे छोटे ही सबको पसंद आएंगे और इनको आप एक हफ्ते भर तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम इनको शक्कर से बनाएंगे, आप चाहें तो आप यहाँ पे चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ कटोरी शक्कर ली है, तो मैं यहाँ पे डेढ़ कटोरी पानी इसमें ऐड कर लूँगी और फिर हम इसको चला लेंगे थोड़ी सी देर के लिए। आप चाहो तो इसे दस मिनट के लिए रख सकते हो ऐसे ही ढककर, ये अपने आप से मेल्ट हो जाएगी। और अगर जल्दी है तो आप इसको
दो से तीन मिनट के लिए गरम कर लीजिए।
तो अब हम लेंगे दो कटोरी गेहूं का आटा जो हमने छान लिया है और फिर जो हमारा सिरप है वो हम इसमें ऐड करेंगे, छान लेंगे और सिरप को हम धीरे धीरे ही मिलाएंगे जिससे कि हमारा पेस्ट ठीक बने, ज़्यादा पतला ना हो। और अगर किसी का पेस्ट पतला बन भी जाता है तो आप इसमें थोड़ा सा आटा और मिला सकते हैं, तो ये ठीक हो जाएगा। अब हमें इसको अच्छे से घोल लेना है, मिक्स कर लेना है, जिससे कि जो हमारा आटा है उसमें हमारी गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे।
तो देखिए अब हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच दरदरी सौंफ और आधा चम्मच नमक हम इसमें ऐड करेंगे, जिससे कि इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आएगा।
और मैंने यहाँ पर लिया है गोला कद्दूकस कर कर, जो सूखा गोला होता है ना नारियल, वो मैंने यहाँ पे लिया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। दूध डालने से इसमें टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा और ये बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगे।
हम यहाँ पर नॉर्मल दूध का यूज़ करेंगे।
तो फ्रेंड, जिसको वीडियो पसंद आए लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, हमने इसमें सौंफ ऐड की है, गोला ऐड किया है और हमने इसमें दूध भी ऐड किया है, जिससे कि हमारे जो पूड़े हैं वो बहुत सॉफ्ट बनेंगे और टेस्टी बनेंगे। इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तो देखिए दस मिनट बाद हमारा जो पेस्ट है कितना अच्छा बनकर रेडी हो गया है। तो अब हम इसको अच्छे से थोड़ी देर के लिए फेंट लेंगे और फिर हम इसको तल लेंगे। तो देखिए आप हाथों से भी इस तरीके से तल सकते हैं या आप चम्मच की हेल्प से इसमें डाल सकते हैं, जैसे भी आपको अच्छा लगे। साइज अपने अकॉर्डिंग आप छोटा या बड़ा रख सकते हैं। और फिर हम इनको अच्छे से तल लेंगे। आप इस तरीके से पूड़े बनाइए जो कि सबको बहुत पसंद आएंगे और बहुत ही सॉफ्ट पूड़े बनकर हमारे तैयार होंगे। और इन पूड़ों को आप एक हफ्ते तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो देखिए जो हमारे पूड़े हैं वो बनकर रेडी हो गए हैं। कितना अच्छा इनमें कलर आया है। आप इसको लाइट ब्राउन रख सकते हैं या डार्क गोल्डन ब्राउन कर सकते हैं, जैसे भी आपको अच्छा लगे। तो देखिए कितने अच्छे हमारे पूड़े बनकर रेडी हो गए हैं और इसी तरीके से हम अपने सारे पूड़े बनाकर रेडी कर लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा हमारे पूड़ों में कलर आया है जितने अच्छे ये देखने में लग रहे हैं, उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी ये खाने में लगेंगे और बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाते हैं। इसमें जो इंग्रेडिएंट्स हमने डाले हैं वो ज़रूर ऐड कीजिए। Thank you for watching.